Beautiful people, welcome to Lucknow Locals. आज हम बात करने वाले हैं एक thermosteel kettle के बारे में। ये मॉडल कुछ ज़्यादा ही स्पेशल है और साथ ही साथ इसमें बहुत सारे आपको ऐसे बेनिफिट्स मिलेंगे जो बाकी मॉडल्स में नहीं मिलते हैं। तो ऐसी क्या खासियत है इस मॉडल में? ये 800 ml की केटल है जो कि मिल्टन की थर्मोस्टील आती है और मिल्टन यहाँ पे मेंशन भी करके देता है 24 hours hot and cold, तो जो कि हमारे और आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। और मैं बता दूँ, अगर आप गर्म पानी रखने के लिए, गुनगुना पानी रखने के लिए, ल्यूक वार्म वाटर रखने के लिए अगर कोई केटल देख रहे हैं तो ये केटल का मॉडल आपके लिए बहुत ही अच्छा हो सकता है। और साथ ही साथ एक बेहतरीन डिस्काउंट में भी है जिसके बारे में आगे हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, पहले इसका रिव्यू करते हैं, उसकी बेनिफिट्स बताते हैं, फिर इसके साइजेस के बारे में और कहां से कैसे परचेज कर सकते हैं उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके अगर बॉक्स की बात करते हैं तो पैकेजिंग बहुत ही अच्छी दी हुई है। यहाँ पे चार फीचर्स दिए हुए हैं कि ये 304 stainless steel से बना हुआ है, वैक्यूम इंसुलेटेड है। वैक्यूम इंसुलेशन ऐसा इंसुलेशन होता है जिसमें काफी देर तक ठंडा या गर्म बना रहता है, काफी लॉन्ग लास्टिंग इसमें टेम्परेचर मेंटेन रहता है। डबल वॉल्ड सिस्टम है, ऑब्वियस सी बात है लीक प्रूफ तो होना बनता ही है। और यहाँ पे आपको बहुत सारी ऐसी डिटेल्स मिल जाएंगी जिसमें वारंटी के बारे में बता रखा है, क्लीनिंग इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, यूजेज दिया हुआ है। बट ये सारी चीज़ें जनरली कॉमन होती हैं, लोगों को पता होता है, तो इसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। बट यहाँ पे एमआरपी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरिंग और एमआरपी दी हुई है, देखिए यहाँ पे जनवरी 2021 2021 की मैन्युफैक्चरिंग है, 1320 इसका प्राइसिंग है। प्राइस में थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि समय समय पे प्राइसेस चेंज होते रहते हैं। तो अपडेटेड प्राइस के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप इसका अपडेटेड प्राइस देख सकते हैं, जिसमें बेहतरीन डिस्काउंट भी चल रहा है। ये वाली जो आपको केटल मिल रही है ये 800 ml की है, 800 ml की है, जिसमें ये समझ के चलिए कि 6 से 7 कप के लिए अगर आपको केटल लेनी है तो ये केटल आपके लिए एक बेहतर है। तो ज़रा सा इसका डिब्बा साइड में रख देते हैं और फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे अच्छी चीज़ तो इसमें मेरे को ये लगती है, पहली बात तो ये है कि जो मिल्टन है वो इसमें पूरी तरीके से आपको एश्योरेंस दे देता है कि यहाँ पे आपको 24 hours hot and cold मिलने वाला है। अगर इसमें गर्म पानी रखेंगे तो गर्म रहेगा, ठंडा पानी रखेंगे तो ठंडा रहेगा। और ये वाला जो मॉडल आपको दिया हुआ है ये एस्ट्रल के नाम से आता है, जिसका एक डिटेल में लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ। इसमें जनरली 800 ml, 1200 ml, 1600 ml और 2 लीटर का आता है। अब ये वाले मॉडल में ऐसी क्या खासियत है, पहली चीज तो मैं आपको बता दूं कि ये वाले मॉडल में आप हाथ डाल के साफ कर सकते हैं, जो कि जनरली किसी भी thermosteel kettle में इतना बेनिफिट आपको नहीं मिलता है। कोई भी kettle 24 hours hot and cold के लिए होती है, उसमें आपका हाथ नहीं जाता है, जिसकी वजह से क्लीनिंग आपको ब्रश से करनी पड़ती है। तो वहीं पर ही आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे जो सबसे बड़ा बेनिफिट हाइजीन को लेके है वो इस केटल में पूरी तरीके से मिलता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इसका जो बेस दिया है बिल्कुल फ्लैट दिया है, तो किसी भी सरफेस में आप इजीली इसको रख सकते हैं। हैंडल भी जो दिया है बहुत आर्गोनॉमिक हैंडल दिया है, इजीली इसमें लिफ्ट अप आप कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये वाले में लिड भी आपको इस टाइप की मिलती है जिसमें पूरी लिड आपको ढीली नहीं करनी पड़ती है। और हो सकता है कि कुछ लोग को यहाँ लिड ओपन और क्लोज करने में प्रॉब्लम हो क्योंकि ढक्कन थोड़ा चौड़ा है, तो उसका ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे थोड़ा सा पीछे घुमा के फिर इस तरीके से घुमाइएगा तो बराबर इसका जो रिंग होती है उसमें बैठ जाती है और कहीं से भी बंद करिए ये आके यहीं पर ही रुकेगी। और इसमें जब भी आपको जैसे इसके अंदर आपने चाय रख रखी है, इसके अंदर पानी रख रखा है, तो उसको निकालने का तरीका यही है कि यहाँ से इसको पुश कर दीजिए और इस तरीके से निकाल लीजिए।
इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। सादा दूध अगर इसमें रखना है, अगर आप सादा मिल्क रखना चाहते हैं तो हमेशा ध्यान रखिए कि आपको ढक्कन पूरा खोलना पड़ेगा और तभी मिल्क निकालिएगा, नहीं तो मिल्क में फटने की शिकायत आ जाती है। और कभी भी अगर आप मिल्क रखते हैं तो यहाँ पे ये वाला जो रबड़ है ये गैस्केट पूरी निकाल लीजिएगा, इसको अच्छे से वॉश करिएगा, तब दोबारा रीयूज़ करिएगा, नहीं तो इसमें महक आ सकती है। और अगर अभी रिसेंटली अगर आप कोई भी ऐसी चीज़ फेस कर रहे हैं इस टाइप की बॉटल्स में महक के लिए, तो उसका मैं एक ट्रिक आपको बता दूं कि यहाँ पे खाने वाला जो सोडा होता है, मीठा सोडा उसको कहते हैं, और नींबू डाल के छोड़ दीजिएगा 1 घंटे के लिए, फिर उसको धुल दीजिएगा तो काफ़ी हद तक उसमें महक चली जाती है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो एस्ट्रल 800 ml की है, इसमें बहुत ही बेहतरीन डिस्काउंट चल रहा है, जिसको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो ऑल ओवर इंडिया के लिए अगर आप इंडिया के अंदर रह रहे हैं तो इसको आप एक अच्छे डिस्काउंट में परचेज कर सकते हैं इसी वीडियो के नीचे लिंक से। और साथ ही साथ इसमें मॉडल सारे आपको साइजेस भी मैंने नीचे मेंशन कर दिए हैं। इसमें 1200 ml मतलब 1 लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा 1200 ml का आता है, 1600 ml आता है और फिर 2 लीटर आता है। तो वो अपनी यूटिलिटी के हिसाब से आप ज़रूर देख लीजिएगा। और साथ ही साथ ये वाला मॉडल मैं इसलिए भी प्रेफर करता हूँ क्योंकि ये एस्ट्रल मॉडल एक तो हाथ डाल के साफ हो जाता है और साथ ही साथ हाइजीन को लेके ये बाकी मॉडल से ज़्यादा बेहतर है। और साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि कभी भी अगर आप इस टाइप की बॉटल्स लेते हैं तो क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए, ये पार्ट इस वीडियो का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। सबसे पहली चीज़ है, कभी भी अगर आप बॉटल परचेज करते हैं तो उसका लिड ज़रूर चेक कर लीजिएगा। लिड चेक करने का तरीका ये होता है कि सबसे पहले इसका ये जो पुश बटन है इसको ढंग से लगा के देख लीजिए। देखिए अगर ये अच्छे तरीके से मूव कर रहा है, बराबर फिर ऊपर जा रहा है, तो ये समझिए कि यहाँ पे ये पोर्शन बिल्कुल परफेक्ट है। और ये वाला जो पोर्शन है वो यहाँ से जुड़ा हुआ होता है। देखिएगा अभी जब मैं इसको मूव करूंगा तो यहाँ से ये मूव होगा, ये देखिए, क्योंकि इसका ये मतलब होता है कि जब भी हम इसको मूव करते हैं तो यहाँ से थोड़ा सा एयर मिलती है, जिसकी वजह से आपका चाय या कोई भी चीज़ अगर ड्रिंक इसके अंदर रख रहे हो आप तो यहाँ से निकल जाती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और हमेशा धुलते टाइम पे ये गैस्केट्स का ध्यान रखिएगा कि ये आपसे मिस ना हो, क्योंकि लिड आपको अलग से मिल्टन के मिल तो जाती है बट थोड़ा सा समय लगता है। और साथ ही साथ अगर आप ऑनलाइन परचेज कर रहे हैं तो लिड को बिल्कुल देख लीजिएगा कहीं से भी डैमेज ना हो। डैमेज का तरीका यही है कि 360 डिग्री पूरा घुमा के देख लीजिए कि यहाँ पे डैमेज अगर नहीं है, ऊपर और नीचे देख लीजिए, ये समझिए कि बिल्कुल परफेक्ट है कि आपका लिड डैमेज नहीं है। दूसरा पोर्शन ये है कि कभी भी क्या होता है कि स्टील पोर्शन में कुछ चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं देखने के लिए। पहली चीज़ तो नीचे की तरफ आप देखिएगा कि कहीं से भी हैमरिंग नहीं होनी चाहिए। अगर कहीं से भी बॉटल दबी हुई है तो वो 24 hours hot and cold नहीं रखेगी और यूज़ करने से पहले आप उसको वापस भी कर सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। अगर आप कहीं से भी परचेज कर सकते हैं तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर कहीं से भी बॉटल दबी हुई होती है, कहीं से भी हैमर्ड होती है, तो वो थर्मोस्टील की बॉटल बेकार है, उसको बिल्कुल परचेज ना करिए, नहीं तो आपका पैसा फंस जाएगा। और यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे जो प्लास्टिक का पोर्शन जो दिया हुआ है इसको भी पूरा 360 डिग्री में आपको चेक करना पड़ेगा और साथ ही साथ ही हैंडल भी प्रॉपर देख लीजिएगा। अगर ये प्रॉपर तरीके से आपको बिल्कुल इंटैक्ट और बढ़िया लगता है तो मैं आपसे कह सकता हूँ कि आप इस मॉडल को परचेज कर सकते हैं। और ये model all over India offline online दोनों अवेलेबल है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बिकने वाला मॉडल है, क्योंकि 24 hours hot and cold हर एक केटल में नहीं मिलता है। ये वाली बॉटल जो थी ये वाला जो केटल है ये 800 ml की है। और एक चीज़ बहुत अच्छी है, जो इसका साइज दिया हुआ है बाकी मॉडल से थोड़ा कॉम्पैक्ट होता है, क्योंकि जनरली इसका 800 ml थोड़ा सा आपको छोटा लगता है क्योंकि ये थोड़ा सा ब्रॉड है और साथ ही साथ ये बहुत अच्छे बैलेंस के साथ आता है। बाकी जितनी भी होती हैं उसमें माउथ जब छोटा हो जाता है तो ऑब्वियस सी बात है उसकी लेंथ बढ़ जाएगी, तो इसको रखने में, किसी भी रैक में रखने में बहुत आसानी होती है और मुझे लगता है कि काफ़ी आर्गोनॉमिक डिज़ाइन है। तो अगर आप ये वाली बॉटल परचेज करना चाहते हैं और आपको बेहतर लगती है तो hot and cold में 24 hours hot and cold के लिए आप ये वाली बॉटल ले सकते हैं। और काफ़ी बेहतरीन एक्सपीरियंस रहा है मेरा इस बॉटल को यूज़ करते टाइम पे, तो मुझे लगता है कि ये वाली बॉटल आपको परचेज करनी चाहिए। यहाँ पे कुछ ऐसी डिटेल है जो कि काफ़ी लोगों को डाउट में रखते हैं कि अंदर कॉपर होता है कि नहीं होता, तो इस चीज़ के लिए परेशान ना होइएगा। ये सारी वीडियोस इसके बारे में चलिए इसी वीडियो में बता ही देते हैं। सबसे पहले ये है कि यहाँ पे इनसाइड कॉपर कोटिंग होती है क्योंकि ज़्यादा देर तक हीट रिटेन रहे। इसमें कॉपर के बेनिफिट्स का कोई रोल नहीं है, तो हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि थर्मोस्टील में अंदर की तरफ कॉपर आता है कि नहीं आता। नहीं, ऐसा नहीं होता। दोनों वॉल के बीच में कॉपर कोटिंग होती है जिसकी वजह से आपका जो अंदर का जो भी मटेरियल है वो एक मेंटेन टेम्परेचर रखता है। और उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि अंदर की तरफ से कॉपर का ना कोई बेनिफिट है ना कोई नुकसान है। ये प्योर stainless steel 304 ग्रेड की बनी हुई है जिसमें आप किसी भी तरीके का ड्रिंक अपनी रख सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। और अगर इसके अंदर आप चाय रख रहे हैं तो मैं कोशिश करिएगा कि 4 से 5 घंटे में कंज्यूम कर लीजिएगा, क्योंकि उसके बाद चाय का स्वाद चेंज हो जाता है। और पानी रखने के लिए चाहे जितना रखिए कोई दिक्कत नहीं है, और भी कोई चीज़ ऐसी इससे रिलेटेड रखनी है तो आप रख सकते हो। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर इतनी बेहतरीन बॉटल अगर आपको परचेज करनी है, केटल परचेज करनी है तो ज़रूर कर लीजिए अपने कह सकते हैं यूटिलिटी के हिसाब से। सारे साइजेस का लिंक मैंने नीचे दे दिया है। अगर और भी किसी चीज़ की आपको ज़रूरत होती है, किसी भी चीज़ का रिव्यू चाहिए तो Lucknow Locals आपके लिए ज़रूर वीडियो बनाएगा। Thank you so much, keep supporting us.